आत्मा नमस्ते एवरीवन। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मेरे ख्याल से अभी तक किसी ने भी नहीं लिया होगा आ, इंडिया में, यूरोप में ये बहुत चलता है। तो इस साल मैंने जैसा कि गोल सेटिंग मेरी मुहिम रही है, सबको बताएँ, जब हम अपने जीवन का प्लान करते हैं, you know, कई बार आप अगर आप देखो लाइफ में आप कहीं घूमने गए और अनप्लान्ड वे में चले गए, आपको ना आपके पास कोई बारिश का इंतजाम है ना सर्दी का है, और वैसे ही पहुँच जाओ, कितना मुश्किल होता है। वैसे आजकल कोई ऐसा नहीं करता, जब भी हमें कहीं जाना होता है हम गूगल में पूरा डिटेल निकालते हैं, टेम्परेचर, कहाँ जाए, क्या करें, everything these days is very planned. So this is about our life, हमारी जिंदगी, हम उसको बेपरवाह कैसे जिए, उसको कैसे अच्छी तरह से प्लान करें ताकि बहुत सारी सक्सेस मिले, और सक्सेस से भी ज्यादा जब कोई चीज का हम प्लान करके उसका एक बना लेते हैं चार्ट कि ऐसे ऐसे जाना है, ऐसे ऐसे करना है, तो रास्ता आसान हो जाता है। सो गोल सेटिंग्स आप लोग जा सकते हैं यूट्यूब चैनल पे मेरे Abundance & Grace पे, गोल सेटिंग्स के तीन चार वीडियोस हैं, कौन से गोल्स बनाए, कैसे बनाए, उसी को आगे ले जाते हैं। एक और चीज होती है द Wheel of Life. अब इसका क्या मतलब है? What do we mean by the wheel of life? Wheel of life क्या है? हमारी जिंदगी का एक चक्का है जिसके तीन आठ हिस्से हैं। सो, कई बार कई लोग होते हैं, हम बहुत पैसे वाले हैं, बिजनेस भी बहुत अच्छा चल रहा है, बट रिश्ते घर में कोई है ही नहीं, किसके साथ सुख दुख बांटे, हम अकेले हैं। चलो किन्हीं के पास रिश्ते भी हैं तो वो बीमार बहुत हैं। सो, अगर वो बीमार है तो वो पैसा, वो रिश्ता सब बेकार हो जाता है, आपका कुछ भी करने को मन नहीं होता क्योंकि आप बीमार हो। सो, हमारी जिंदगी में हम लोगों को ये नया साल शुरू हो रहा है 2022। So I want to tell all of you कि एक चार्ट लीजिएगा, अभी मैं बताती हूँ, उसमें एक Wheel of Life हम बनाएँगे, एक सर्कल बनाएँगे जिसको आठ हिस्सों में हम बांटेंगे और हर हिस्सा उसका एक पर्टिकुलर टॉपिक होगा, जो उस हिसाब से हम देखेंगे कि कौन से हिस्से में हमारी कितनी तरक्की हो रही है या हम कहाँ हैं और हमें कहाँ जाना है। So let me show you the wheel of life. Give me a moment.
So this is the wheel of life. Let me write the heading, the wheel of life. अब इसको हम एक ऐसा सर्कल बनाएँगे and then we will divide it into eight parts. ठीक है, अब ऐसा हर पार्ट को हम एक एक टॉपिक देंगे। तो this first one is our health. Okay, अब जिंदगी में हमारे, अ, हिंदुस्तान में ये बहुत प्रचलित कहावत है, पहला सुख निरोगी काया। तो जिंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? हेल्थ। अगर हमारी हेल्थ अच्छी नहीं है तो ज-, सारी दुनिया की खुशियाँ सब वेस्ट है। अब हेल्थ क्या है? स्वास्थ्य। ये हर किसी के लिए अलग-अलग है। किसी के लिए हेल्थ का मतलब है खूब सारी मसल बना लो, बॉडी बना लो। किसी के लिए है कि मैं स्लिम ट्रिम रहूँ। किसी के लिए है कि मेरे बॉडी में ताकत रहे, एनर्जी रहे ताकि मैं खूब सारा काम कर सकूँ। किसी के लिए हेल्थ का मतलब है मैं अच्छा खाऊं। हेल्थ के अंदर ही जंक फूड खाना और अच्छा न्यूट्रिशियस खाना, ये सब आता है। तो अब आपको क्या करना है, ये जो सेंटर है ये जीरो है और ये जो लाइन है ये टेन है। अब आपको देखना है कि आपका जो हेल्थ का ग्राफ है आज की तारीख में वो कहाँ है। सो, हर आदमी के लिए अलग-अलग होता है। कोई सोचता है सेवन पे अगर मैं पहुँच जाऊँ मैं बेस्ट ऑफ द हेल्थ में हूँ। किसी को लगता है आज जो जीरो पे है उसके लिए फाइव भी बहुत अच्छा है। So let's say for me it is eight. I feel कि आई एम क्वाइट हेल्दी, मैं अपना एक्सरसाइज का रिजीम है, मैं हेल्दी फूड भी खाती हूँ, बट या अभी एट पे हूँ, maybe I can do a little more to go till ten. So आप लोग भी देखिए कि आज कहाँ है और by the end of the year you can check for yourself कि कहाँ पहुँचे। Then the next important topic is your home. Home and environment कह लीजिए। आपका घर कैसा है, आपके घर में सुख सुविधाएँ कैसी है, या आपके घर में लोगों के साथ कैसा व्यवहार है, कितने लोग आपकी मदद करने वाले हैं, आपको क्या-क्या चीजें प्रॉब्लम है, आप कौन सी लोकेलिटी में रहते हैं, आप कौन सी अच्छी लोकेलिटी में जाना चाहते हैं, ये सब का आप प्लान करिए। You know, कई बार हमको लगता है हम टू बेडरूम हाउस में, हमें फोर बेडरूम हाउस में जाना है या पेंट कराना है, या हमें, अ, जैसे इस बार ठंड बहुत पड़ी है तो जैसा कि मेरा प्लान है कि नेक्स्ट ईयर विंटर्स में हर रूम में रूम हीटर होना कंपल्सरी है। So this is what we can plan and you can rate कि आपके घर का माहौल, वहाँ की सुख सुविधाएँ, हर चीज आप देखिए और कहाँ हैं आप और आप कहाँ जाना चाहते हैं।
सो, अगर मैं अपनी ज़िंदगी की बात करूँ it is on six right now so there is lots to be done okay then comes our family and friends या हमारी रिलेशनशिप्स नाउ हमारे वैसे तो मोटा मोटा तीन रिलेशन तीन रिश्ते होते हैं। एक उस ऊपर वाले के साथ, सर्वोपरि ईश्वर के साथ। दूसरा, हमारे जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं या दोस्त है या कोवर्कर्स है या जो भी इंसानी रिश्ते हैं, वो। और तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण है, खुद के साथ। आपका खुद के साथ रिश्ता कैसा है? आप खुद के लिए कैसा सोचते हो? Are you happy with your own self या आप सोचते हो कि नहीं, मुझमें ये कमियाँ हैं या वो एक और टॉपिक में भी आ जाएगा। बट अभी हम लेमैन लैंग्वेज में लें तो दो तरह के रिश्ते हमारे लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। एक फैमिली जिसमें हमारे पति, पत्नी, बच्चे, माता, पिता, खास लोग इंटीमेट रिलेशनशिप्स और दूसरा हमारे दोस्त। अब जैसा कि ऐसा है कि फैमिली के लिए तो बहुत सारे रूल्स होते हैं। पति के लिए तुम ये करोगे तो मैं खुश, तुम वो करोगे, या पत्नी के लिए। दोस्तों के लिए हम थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रहते हैं, क्योंकि हमें पता है ये बंधा हुआ रिश्ता नहीं है। अगर अच्छे से नहीं रखा तो दोस्त छूट सकते हैं। इसलिए आप देखिए तो इसको हम सब डिवाइड कर सकते हैं। एक फैमिली ले लीजिए, एक फ्रेंड्स ले लीजिए। कई बार कई लोगों के परिवार के साथ बहुत अच्छे रिश्ते हैं, बट दोस्त है ही नहीं उनके जीवन में। कई बार दोस्त बहुत सारे हैं, परिवार वालों से मन मुटाव है। तो देखिए, क्योंकि दोनों बहुत ज़रूरी है हमारे जीवन में, तो आप देखिए कि आपके रिश्ते कैसे चल रहे हैं, फैमिली के साथ कैसे हैं, परिवार के साथ, दोस्तों के साथ कैसे हैं। I feel दोनों मेरे ठीक ठाक है। अब देखिए आप, ये सब चीज़ें करने के बाद क्या टॉपिक आ रहा है? फाइनेंस। पैसा इन सब के बाद है, क्योंकि अगर आपके पास स्वास्थ्य नहीं है, दोस्त नहीं है, परिवार नहीं है, तो पैसे से आप क्या कर लोगे? बट ये सब लोग हैं तो भी जिया जा सकता है। सो मनी इसके बाद आता है, बट मनी भी बहुत ज़रूरी है। तो आप देखिए, अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं। यहाँ हम करियर की बात नहीं कर रहे हैं, आप क्या पेशा आपका क्या है, काम आप क्या करते हैं वो नहीं, यहाँ बात है धन। आपके पास कितना धन है, कितना आप बचत करते हैं, कितना आप खर्चा करते हैं, कितना आप आगे उस पैसे को इन्वेस्ट करते हैं।
ये सब में डिवाइड करिए तो आपको पता चलेगा। कई बार ऐसा हस्बैंड्स बोलते हैं यूजुअली कि भाई इतना सारा पैसा मैं हर महीने कमा के लाता हूँ और तुम्हारे पास तो वही के वही पैसे कम है, पैसे कम है। तो जब हम उन सब की एक वो बनाते हैं, लिखते हैं कि हाँ इस महीने ये एक्स्ट्रा खर्चा हो गया, इस महीने वो हो गया, तो हमें पता रहता है कि अच्छा दो लाख रुपए कमाए थे बट इस महीने टीवी ले ली एट्टी थाउजेंड रुपीज की, तो यहाँ गड़बड़ा गया आपका बजट। सो बट आपको पता होता है जब आप लिख के रखते हैं। And then make a habit, हर महीने बचत भी करना है, क्योंकि इस कोविड टाइम्स में जिसने बचत की वो बहुत अच्छे से रहा। सो, बचत करना जरूरी है एंड इन्वेस्ट करना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि पड़ी हुई चीज स्टेल हो जाती है। अगर पानी को बहुत दिन आप रख के रख लो बॉटल में, थोड़े दिनों में वो बासी हो जाता है, बट नदी में जो पानी बहता है वो बहता हुआ पानी हमेशा ताजा रहता है। So the movement, the circulation is very much important. So सिर्फ होल्ड करके मत रखिए, पैसा बचाइए भी मत, खर्चा भी कीजिए थोड़ा सा और इन्वेस्ट भी कीजिए। आजकल बहुत सारे तरीके हैं अपने पैसे को इन्वेस्ट करने, housewives can also do. Then आता है हमारा करियर, हमारी जॉब, हमारा मिशन इन लाइफ, कुछ भी। Now housewives can have कि उनका डे टू डे क्या सिस्टम रहता है, वो अपना उसको सही कर सके ताकि उनको अपने लिए समय मिले और हर अपनी आगे जो एक वर्ड आएगा पर्सनल डेवलपमेंट, सबका टाइम हो। तो जब आप ये सिस्टमैटिक रखते हैं एंड दोज पीपल जो नौकरी कर रहे हैं वो देखिए, क्या आप अपनी नौकरी में खुश हैं, क्या आपको लगता है मैं इससे बेहतर जॉब कर सकती हूँ, या आप रोज लेट ऑफिस पहुँचते हैं फिर बॉस की डांट खाते हैं, कैसे अपनी जॉब को व्यवस्थित रखें। So you can just see. So finances I will say I am on seven, career I am happy right now I am on nine. तो आप अपना रेट करिए कि where are you and where do you want to reach. Then आता है हमारा पर्सनल डेवलपमेंट। अब ये भी बहुत जरूरी है जिंदगी में। क्या होता है, हम, हम लोग यहाँ पे इस दुनिया में क्यों आए हैं कि हम खुद को और उभार सके, कुछ बेहतर इंसान बन सके, ताकि जब हम पूरा संपूर्ण बेस्ट हो जाएँगे तो हमें मोक्ष मिल जाएगा। सो, हर साल आप देखिए कि आपने खुद के पर्सनल डेवलपमेंट के लिए क्या किया, क्या आपने कुछ नया सीखा, या कोई बुरी आदत थी उसको छोड़ा, या जैसे एक्सरसाइज नहीं करते थे इतने सालों से तो क्या अब एक्सरसाइज करने लगे, या जैसे मैं बहुत सारी क्लासेस लेती हूँ ज्योतिष, अभी तो बाढ़ सैलाब आया हुआ है चारों तरफ, बहुत कम पैसों में बहुत कुछ सिखाया जा रहा है, चाहे न्यूमरोलॉजी हो, एस्ट्रोलॉजी, वास्तु, ग्राफोलॉजी या कुछ भी, और भी दस तरह की चीजें। ये चीजें तो मैं सिखाती हूँ, बट और भी दस चीजें हैं। प्राणिक हीलिंग, हमारे प्राणिक हीलिंग में इतना कुछ सिखाया जा रहा है, कैसे खुद को यहाँ से यहाँ लेके जाए। सो ये भी आप देखिए कि where are you. So here also I will rate myself on eight only. Then fun and recreation. जिंदगी में फन एंड रिक्रिएशन भी बहुत जरूरी है। Please mute yourself. So fun and recreation बहुत जरूरी है। इसका क्या मतलब है? आप अपने मनोरंजन के लिए क्या करते हो? किसी को लगता है मैं अपने घर वालों से फोन पे बात करके खुशी मिलती है, पिक्चर देखना, चलो फोन पे बात करना एक अलग है, बट रिक्रिएशन एक्टिविटी पर कहीं घूमने जाना, पिक्चर देखना, कोई हॉबी रखना, टीवी देखना, ये सब करना जरूरी है। कोई गेम खेलना, कोई कार्ड्स खेलते हैं, कोई लूडो खेलता है, कोई बैडमिंटन खेलता है, कुछ भी ऐसा जो हमारे मन को सुकून दे, खुशी दे, वो करना बहुत जरूरी है। So here I will rate myself on five. I have stopped doing any kind of recreation. पिछले दो साल से काम, काम, काम और काम ही किया है। So we should have, I have stopped seeing TV. तो टीवी देखना, ये सब क्या करते हैं पता है? लेट लूज करते हैं। स्ट्रेस और ये सब एंजाइटी और सब हटता है जब आप फन एंड रिक्रिएशन करते हो। And the last thing is contribution to the society. हम हैं सोशल बीइंग्स, हम हैं इंसान, तो हम इस दुनिया में आए हैं और हम क्या दे रहे हैं इस संसार को हमारी तरफ से। कुछ भी हो सकता है, एक मुस्कान, किसी की मदद करना, किसी को सिखाना कुछ। अभी कोविड टाइम्स में तो बहुत लोगों ने एक दूसरे को, दूसरे की मदद की है, क्योंकि ये हमारी पूरी ह्यूमैनिटी के लिए लेसन था कि सब हिल मिल के रहें। एक आदमी बीमार, सौ से बीमार, तो सारों को ठीक रहना बहुत जरूरी है। So check yourself, where are you? So yes, I can rate myself on eight कि मैं बहुत लोगों को मेडिटेशन सिखा रही हूँ।
काफ़ी लोगों के साथ अपना ज्ञान बांट रही हूँ। ये यूट्यूब चैनल मैंने इसलिए बनाया है कि yes I also want to earn money through this channel but बातों बातों में लोगों का भी फ़ायदा हो जाए, जितना मेरे पास ज्ञान है मैं उनके साथ शेयर कर पाऊँ। सो दिस इज़ सी अब आप देख रहे हैं, अब मैं अपने आप को देख सकती हूँ कि कौन से एरिया में मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, किसमें मुझे और मेहनत करने की ज़रूरत है। हम सबके पास गार्डन नहीं होता तो माली आता है तो हम कहते हैं, भैया ये देखना, ये वाला पेड़ थोड़ा सा गड़बड़ा रहा है, सूख रहा है। तो वो उसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र डालता है, खाद डालता है, ताकि उसकी अच्छी ग्रोथ हो। वैसे ही जब हम ये Wheel of Life हमारी ज़िंदगी का बनाते हैं तो हम उसमें ये देख पाते हैं कि कौन से एरिया को वो खाद या फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है, कौन सा एरिया ठीक चल रहा है तो ठीक है, बट उसको भी संभालना ज़रूरी है, क्योंकि जहाँ सावधानी हटी वहाँ दुर्घटना घटी, वो भी कम हो सकता है। तो जब हम अपनी ज़िंदगी को ऐसे आठ हिस्सों में बांटते हैं, और भी आप एक आधा हिस्सा ला सकते हैं, जैसे स्पिरिचुअलिटी ला सकते हैं, हम प्राणिक हीलर्स के लिए ये भी एक, तो उसको मैं पर्सनल डेवलपमेंट में डाल देती हूँ कि how much have I grown spiritually. Spirituality का मतलब वो नहीं है, रिलीजन नहीं है, धर्म नहीं है, ये ये ज़िंदगी को सही तरीके से जीने का तरीका है। सो, आप जब ये बनाएँगे एंड बनाइए आप, जब आप ये Wheel of Life बनाएँगे आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में पता चलेगा और आप अपने आप को एक वो दे सकते हैं कि हाँ मैं पाँच पे हूँ तो मुझे इस साल के अंत तक कम से कम सात पे तो पहुँचना ही है। सो दैट इज हाउ, तो आप पाँच से सात तक आ जाएँगे, नेक्स्ट ईयर आप नौ पे भी आ सकते हैं। तो ये आप सेल्फ असेसमेंट है, खुद को चेक करने का है, किसी को बताने की जरूरत नहीं है, इसमें शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं है। So I remove this, I hope you can take a picture of this so that आप अपना जब Wheel of Life ये बनाएँ, और ये यूट्यूब पे भी पोस्टेड होगा, आप जाके चेक कर सकते हैं वहाँ पे भी। सो, जब आप ये अपना नक्शा जिंदगी का बना देते हैं तो आपको बहुत अच्छा ध्यान में रहता है कि हो क्या रहा है। You know, कई बार ऐसा होता है, कई लोग बोलते हैं सब कुछ है मेरे पास बट मैं खुश नहीं हूँ। तो जब आप ये Wheel of Life बनाते हैं तो आपको पता चलता है कि अच्छा ये वाले एरिया में गड़बड़ है, इसलिए मैं खुश नहीं हूँ।
तो ये आप सब बनाइए और कोई आपको यहाँ पे जज नहीं कर रहा, कोई आपको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, क्योंकि ये सिर्फ़ खुद के लिए है। खुद को जानिए, इसके द्वारा आप खुद को जान सकते हो, आपकी ज़िंदगी को जान सकते हो कि मेरी ज़िंदगी में हो क्या रहा है, मुझे क्या और चाहिए या क्या मेरे पास खूब सारा है भगवान का दिया हुआ। So this was about the wheel of life. ज़रूर बनाइए, कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए आपको कैसा लगा। और एक और चीज, नेक्स्ट किस टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊँ ये भी आप मुझे बताइए। सो आत्मा नमस्ते, like and subscribe my channel, अपने दोस्तों को भी बोलिए सब्सक्राइब करने के लिए और मेरे इस चैनल को फैलाइए ताकि उनकी जिंदगी में भी अगर आप कुछ डिफरेंस ला सके तो अच्छी बात है। आत्मा नमस्ते, have a beautiful year 2022।